Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और आज जो हम बताएंगे आपको कि अगर आज आपके दिन आपका मतलब आज आपका हैप्पी जन्मदिन है, Happy Birthday है, दिनांक 21 मार्च को आप पैदा हुए हैं, तो बहुत पावन दिन आप पैदा हुए हैं। इस पावन दिन को बहुत अच्छा करने के लिए हमारा आशीर्वाद आपके लिए है। आप बहुत आगे बढ़ें, बहुत शुभता आपके साथ जुड़ा हो। होली का दिन है और होली के दिन जन्म होना ये अपने आप में खूब बहुत बड़ी बात है। दोनों चीज़ें हैं आज। एक तो आज के दिन पूर्णिमा भी है सुबह तक, और उसके बाद पूर्णिमा के बाद प्रतिपदा, चैत्र कृष्ण प्रतिपदा। शिक्षा से लेकर के व्यापार, आपका दाम्पत्य जीवन, आपकी प्राइवेट नौकरी कैसी रहेगी, सारी जानकारियां हम आप तक पहुंचाते हैं और ये सारी जानकारियां आपके लिए बेहद पॉजिटिव होती हैं। इसकी शुभता का अंदाज़ा इसी से लगाया जा सकता है कि आज पूरा विश्व फाग के रंगों में सराबोर है। तो आइए बताते हैं सबसे पहले आपकी शिक्षा कैसी रहेगी। अगर आप दिनांक 21 मार्च को जन्म पाए हैं तो इस साल मई जून में आपकी शिक्षा थोड़ी सी उठापटक के साथ चलेगी। जुलाई अगस्त में शिक्षा का कोई स्तर आपका बिगड़ सकता है, गड़बड़ हो सकता है, जो आपने कभी कल्पना नहीं किया था, लेकिन फिर भी अब गड़बड़ है तो है, क्या कर सकते हैं आप। अगर आप दिनांक 21 मार्च को जन्म पाए हैं तो नवंबर के बाद शिक्षा के लेवल को भी आप बदल सकते हैं, शिक्षा किसी बड़ी जगह पर जाकर के ले भी सकते हैं और कई तरह से शिक्षा को आप जी सकते हैं। दिनांक 21 मार्च को जन्म पाए लोग व्यापार व्यापार में उठापटक थोड़ा सा रहेगा, लेकिन फिर भी बड़े निवेश से आप बच नहीं सकेंगे। जून जुलाई में आप कोई ना कोई अच्छा निवेश करेंगे जिसमें व्यापार आपका चार चांद पकड़ेगा। हो सकता है कि बहुत ऊपर तक आपका बिजनेस जाए, लेकिन हाँ, पार्टनरशिप आपकी टूट सकती है, पार्टनरशिप में आपको दिक्कत हो सकती है। साझों से बचने की आवश्यकता, साझा कतई ना करिएगा, अन्यथा आपके लिए समस्याएं बड़ी हो सकती हैं, खड़ी हो सकती हैं। दिनांक 21 मार्च को जन्म पाए लोग प्राइवेट सेक्टर में अगर जॉब कर रहे हैं तो आपके लिए कई असीमित संभावनाएं जो बन रही हैं वो शुरुआत में भी हैं, लास्ट में भी हैं, अर्थात जून जुलाई के आसपास में भी है और नवंबर के बाद भी है।
तो बीच में थोड़ा सा बॉस के साथ नोक-झोंक हर ऑफिस में चलता है, लेकिन जल्दी जल्दी चेंज करने की अपनी आदत को बदलिएगा, अन्यथा नौकरी से हाथ धो लेंगे, चार छः महीना खाली बैठेंगे। सरकारी क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र वालों के लिए कई विशेष शुभताएं बनने वाली हैं। हो सकता है गवर्नमेंट सेक्टर में आपको अगस्त सितंबर तक प्रमोट कर दिया जाए। नवंबर दिसंबर के बीच में थोड़ा सा विभागीय रूप से परेशान रहेंगे आप। कुछ लोग आपके विरुद्ध षड्यंत्र कर सकते हैं। महिलाओं को खास तौर पर सावधान रहने की आवश्यकता है, आपके विरुद्ध षड्यंत्र गंभीर है। दिनांक 21 मार्च को जन्म पाए लोगों को और भी विशेष ध्यान देना है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी से पैरवी करके प्रमोशन और ट्रांसफ़र के लिए मत कहिएगा, यह निगेटिव इम्पैक्ट डालेगा। अगस्त सितंबर महीने में बॉस के साथ, तत्कालीन अधिकारी के साथ नोकझोंक बढ़ेगा और कुछ आपके विरुद्ध निर्णय लिया जा सकता है। अक्टूबर आते आते कुछ कोर्ट कचहरी के मामलों में भी उलझ सकते हैं। संतान को लेकर के भी कुछ असहाय की स्थिति में आप आएंगे। दाम्पत्य जीवन, दिनांक 21 मार्च को जन्म पाए लोगों की मैरिड लाइफ थोड़ी सी उठापटक वाली रहेगी। अकस्मात समस्याएं गंभीर हो सकती हैं जो पत्नी को कुछ दिन के लिए आपसे दूर कर सकती है। अगर आप स्वयं पर नियंत्रण रखते हैं तो स्थितियों को अपने पक्ष में कर सकते हैं, अन्यथा चीज़ें अब ठीक नहीं हैं। दिनांक 21 मार्च को जन्म पाए लोग लव लाइफ के बारे में अगर विचार करें तो लव लाइफ फिर भी ठीक रहेगा मैरिड लाइफ की तुलना में। एक दूसरे को समझने का मौका आप देने वाले हैं और ये मौका आप अच्छे से देंगे। हो सकता है कि किसी अजनबी के साथ आपका बहुत लंबा साथ हो जाए, दाम्पत्य जीवन की शुरुआत हो जाए। ये आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य का मामला शुरुआत में गड़बड़ होगा, कुछ हार्ट की प्रॉब्लम, शुगर मई जून में। इसके बाद स्थितियां सब ठीक रहेंगी, कहीं से कोई विशेष दिक्कत नहीं रहेगी। बाकी सब चीज़ों में आप पॉजिटिव रहेंगे, शुभ रहेंगे। उपाय क्या करना है मैं उपाय भी बता देता हूं आप सबको। तीन पीपल के पौधे किसी अस्पताल में दान कर दीजिएगा। और अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है इक्कीस मार्च को, तो तीन शनिवार लगातार किसी विधवा महिला को कुछ अन्न और दवा का दान करें। ये आपके लिए बेहद शुभ होगा, लाभदायक होगा, पॉजिटिव रहेगा। Thank you so much. मौज से होली खेलिए, मस्त होली खेलिए। शुभकामनाएं हमारी। इस कार्यक्रम को पूरे वर्ष आप देख सकते हैं, कभी भी किसी को फॉरवर्ड कर सकते हैं, पूरे साल में कभी भी उपाय कर सकते हैं। मार्च महीने के तेईस, चौबीस, पच्चीस तारीख को हम बनारस में मिलेंगे। उनतीस, तीस, इकतीस मार्च को हम रायपुर मिलेंगे और 4-5 अप्रैल को अमृतसर में। फिलहाल के लिए अनुमति देंगी दीजिएगा। एक बार फिर से होली की बहुत सारी शुभकामनाएं। नमस्कार। के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।